तो Hardik Pandya की खराब कप्तानी की वजह से मुंबई इंडियंस एक और मुकाबला हार गई। इससे पहले अहमदाबाद में गुजरात टाइटंस के खिलाफ जीता हुआ मुकाबला Hardik Pandya की वजह से मुंबई इंडियंस हारी थी और अब सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ भी जीता हुआ मुकाबला मुंबई इंडियंस Hardik Pandya की वजह से ही हारी है। इस मुकाबले में Hardik Pandya ने बेहद ही खराब कप्तानी की है और उसके साथ साथ बेहद ही खराब बल्लेबाजी भी की है। Hardik Pandya का इस मुकाबले में जो स्ट्राइक रेट था वो 120 का था, जबकि बाकी के जितने भी बल्लेबाज थे मुंबई इंडियंस के, उनका जो स्ट्राइक रेट था वो 200 या उससे आसपास था। लेकिन Hardik Pandya मानो वनडे खेल रहे हों और 120 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर रहे थे, जिसके चलते मुंबई इंडियंस इस मुकाबले को 31 रन से हार गई। हालांकि सनराइज हैदराबाद ने एक विशाल स्कोर खड़ा किया था, लेकिन उसका पीछा मुंबई इंडियंस करने में सक्सेसफुल हो गई थी और सभी बल्लेबाजों ने जमकर मेहनत भी की, लेकिन Hardik Pandya की खराब कप्तानी और खराब बल्लेबाजी की वजह से सनराइज हैदराबाद से मुकाबला 31 रन से मुंबई इंडियंस हार गई। तो बात करेंगे इस मुकाबले की। सनराइज हैदराबाद ने पहले बल्लेबाजी करते हुए जड़ दिए थे 277 रन और यह आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा टोटल था और आरसीबी का रिकॉर्ड तोड़ दिया सनराइजर्स हैदराबाद ने। बात करें सनराइजर्स हैदराबाद के बैटिंग कार्ड की, तो मयंक अग्रवाल को छोड़ दिया जाए तो जितने भी बल्लेबाज आए सबने जबरदस्त तरीके से पिटाई की और Hardik Pandya की गलती की वजह से मुंबई इंडियंस ये मुकाबला हारी है। बात करें दोस्तों ट्रेविस हेड की, तो पहला ही मुकाबला खेल रहे थे और हेड ने हेड तोड़ दिया मार मार के मुंबई इंडियंस का। ट्रेविस हेड ने 24 गेंदें ली जिसमें बासठ रन जड़े, 9 चौके और 3 छक्के लगाए और अपनी जो हाफ सेंचुरी थी वो 18 गेंदों में ही पूरी कर दी थी। वहीं दोस्तों बात करें अभिषेक शर्मा की, उसी मोमेंटम को अभिषेक शर्मा ने बरकरार रखा, 23 गेंदों में तिरसठ रन जड़े और ट्रेविस हेड का जो फास्टेस्ट 50 थी उसका रिकॉर्ड तोड़ दिया। मात्र 16 गेंदों में ही अपनी हाफ सेंचुरी पूरी कर ली थी और अभिषेक शर्मा ने तिरसठ गेंदों में तेईस गेंदों में तिरसठ रन जड़े जिसमें 3 चौके और 7 लंबे लंबे छक्के थे। उसके बाद एडन मार्करम और हेनरी क्लासन ने बची कची जो कसर थी वो पूरी कर दी। हेनरी क्लासन की बात करें तो 34 गेंदों में 80 रन जड़े जिसमें 4 चौके हैं और 7 लंबे लंबे छक्के हैं। तो वहीं एडन मार्करम ने अट्ठाईस अट्ठाईस गेंदों में 42 रन जड़े जिसमें 2 चौके और 1 छक्का है। और हेनरी क्लासन ने इससे पहले कोलकाता के खिलाफ भी जबरदस्त बल्लेबाजी की थी, उसमें भी हाफ सेंचुरी लगाई थी, मात्र 29 गेंदों में चौंसठ रन जड़े थे और इस मुकाबले में 34 गेंदों में 80 रन जड़ दिए, जिसकी मदद से सनराइजर्स हैदराबाद ने 277 रन जड़े और ये आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा टोटल था। और जब इस टोटल को चेस करने उतरी मुंबई इंडियंस, तो मुंबई इंडियंस की शुरुआत भी बहुत शानदार ही। Rohit Sharma और ईशान किशन ने जबरदस्त शुरुआत दी। बात करें अगर Rohit Sharma की तो 12 गेंदों में 26 रन जड़े, एक चौका, 3 छक्के और जो स्ट्राइक रेट था वो 216 का था। इसके बाद बात करें ईशान किशन की, तो ईशान किशन ने 13 गेंदों में 34 रन जड़े जिसमें 2 चौके और 4 छक्के शामिल थे और जो स्ट्राइक रेट था वो दो इकसठ का था। इसके बाद नमन धीर जो कि नया, नया लड़का है, चौदह गेंदों में तीस रन जड़े, दो छक्के और दो चौके और जो स्ट्राइक रेट था वो दो सौ चौदह का था। इसके बाद तिलक वर्मा ने इस मुकाबले को जिंदा रखा, आखिरी तक लेकर गए और चौंतीस गेंदों में चौंसठ रन जड़े, दो चौके, छह छक्के की मदद से चौंसठ रन बनाए और जो स्ट्राइक रेट था वो एक सौ अट्ठासी का था। लेकिन उसके बाद एंट्री होती है Hardik Pandya की। जब तक Hardik Pandya नहीं आए तब तक ये मुकाबला चेस ऑन था, चेस पॉसिबल लग रहा था और ऐसा लग रहा था कि मुंबई इंडियंस आज इतिहास रचने वाली है इस मुकाबले को चेस करके। लेकिन जैसे ही Hardik Pandya की एंट्री हुई मामला गड़बड़ा गया। Hardik Pandya को शुरुआत तो अच्छी हुई, Hardik Pandya ने बैक बैक टू बैक एक छक्का लगाया, एक चौका लगाया और लगा कि यहाँ से Hardik Pandya जो है मुकाबले को फिनिश करेंगे और जबरदस्त तरीके से उनको शुरुआत मिल गई थी। लेकिन Hardik Pandya ने फिर मुकाबला खराब कर दिया। बीस गेंदों में चौबीस ही रन बनाए, जिसमें एक छक्का और एक चौका शामिल और एक सौ बीस की स्ट्राइक रेट से खेले। वहीं उसके सामने टिम डेविड जो है बाईस गेंदों में चवालीस रन जड़े उन्होंने, जिसमें दो चौके तीन छक्के शामिल थे। जो स्ट्राइक रेट था वो एक सौ नब्बे का था। और रोमारियो शेफर्ड ने भी मात्र छह ही गेंद खेली, पंद्रह रन जड़े, जिसमें दो चौके एक छक्का शामिल था। जो स्ट्राइक रेट था वो दो सौ छप्पन का था। और जो Hardik Pandya और टिम डेविड के बीच में जो एक पार्टनरशिप हुई थी बयालीस रन की तेईस गेंदों में, उसमें सात गेंदों में मात्र पांच रन बनाए थे Hardik Pandya ने, जबकि मात्र सोलह गेंदों में पैंतीस रन जड़े थे टिम डेविड ने। और इससे पहले जो मुकाबला खेला था मुंबई इंडियंस ने गुजरात के खिलाफ, उसमें ये सवाल खड़े हो रहे थे कि भाई टिम डेविड को Hardik Pandya से ऊपर क्यों भेज, क्यों भेज दिया और Hardik Pandya बाद में क्यों आया। अगर टिम डेविड से पहले हार्दिक आ जाते वो मुकाबला जीत जाते। तो आज तो Hardik Pandya ऊपर आ गए थे, लेकिन आज भी मुकाबला नहीं जीते, इकतीस रन से मुकाबला हार गए, जबकि चेस ऑन था। जब Hardik Pandya आए तो चेस ऑन था, मुकाबला चेस हो सकता था। और अगर Hardik Pandya जो है वो बीस गेंदों में अगर जड़ देते पचास रन तो ये मुकाबला जो है वो मुंबई इंडियंस जीत जाती और इतिहास रच देती और ये सबसे बड़ा चेस होता आईपीएल इतिहास में। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और Hardik Pandya ने इस पूरे मुकाबले में खराब कप्तानी की है। जब गेंदबाजी की शुरुआत की मुंबई इंडियंस ने तो Hardik Pandya खुद खुद तो नहीं आए इस मुकाबले में पहले गेंदबाजी करने करते हुए, लेकिन मफाबा को ओवर दिया जो कि नया लड़का है, पहला मुकाबला खेल रहा है और ट्रेविस हेड जैसा खतरनाक बल्लेबाज सामने हो तो फिर आप कतई ढीली मतलब ढीली बॉल तो नहीं डाल सकते हैं। लेकिन ट्रेविस हेड तो इसी अंदाज में खेलते हैं जिस अंदाज में वो खेले हैं। गजब का उन्होंने जो है अपना डेब्यू किया है इस आईपीएल में। और ट्रेविस हेड ने गजब की शुरुआत दी, जिसके बाद उस मोमेंटम को अभिषेक शर्मा ने बरकरार बरकरार रखा और उसके बाद Hardik Pandya ओवर लेकर आगे सेकंड। जसप्रीत बुमराह को रोक के रखा, ट्रेविस हेड सेट हो गए और जब सेट हो गए उसके बाद एक ओवर दिया भी, तो उस ओवर में कुछ जो है हार्दिक मतलब के जसप्रीत बुमराह कुछ खास नहीं कर पाए, एक सिर्फ रन ही रोक पाए उन्होंने। और अगर जसप्रीत बुमराह की बात करें तो मात्र जसप्रीत बुमराह एक ऐसे गेंदबाज जिन्होंने चार ओवर में छत्तीस रन दिए हैं। इसके अलावा सभी गेंदबाजों की ज़बरदस्त तरीके से पिटाई हुई है। मफाका ने अपने चार ओवर में छियासठ रन खर्च किए और Hardik Pandya ने अपने चार ओवर में छियालीस रन खर्च किए। इसके अलावा कौटजी ने चार ओवर में सत्तावन रन खर्च किए और पीयूष चावला पीयूष चावला ने अपने दो ओवर में चौंतीस रन खर्च किए। तो ऐसा कोई गेंदबाज नहीं था जिसकी पिटाई ना हुई हो, लेकिन Hardik Pandya की खराब कप्तानी की वजह से और ख़राब बल्लेबाजी की वजह से ये मुकाबला मुंबई इंडियंस हारी है। हालांकि Rohit Sharma इस मुकाबले में इन्वॉल्व लग रहे थे, Hardik Pandya के साथ साथ वो फील्डिंग सेट कर रहे थे, प्लानिंग भी कर रहे थे, लेकिन मुकाबला हाथ से निकल गया था जब Travis Head, Heinrich Klaasen, Aiden Markram ने जो पिटाई शुरू करी, अभिषेक शर्मा ने पिटाई शुरू करी, तो फिर मुकाबला हाथ से निकल गया था और ऐसा कोई गेंदबाज नहीं था जिसकी पिटाई नहीं हुई हो। और गजब की पिटाई लगाई है सनराइज हैदराबाद ने। पिछले मुकाबले में हेनरी क्लासेन ने पिटाई लगाई थी, गजब की पिटाई लगाई थी, हालांकि वो मुकाबला हार गए थे आखिरी ओवर में जाकर। लेकिन इस मुकाबले में जो पिटाई लगाई है, मुझे लगता है कि आईपीएल इतिहास में आपने ऐसी पिटाई नहीं देखी होगी कभी भी किसी मुकाबले में। गजब की पिटाई, सबसे बड़ा टोटल, क्योंकि आप देखेंगे तो इस मुकाबले में इंडिविजुअल किसी की परफॉर्मेंस नहीं है, किसी एक बल्लेबाज ने रन नहीं बनाए हैं, सभी बल्लेबाजों ने रन बनाए हैं, चाहे वो सनराइज हैदराबाद की बात हो, चाहे वो आपके मुंबई इंडियंस की बात हो। मुंबई इंडियंस ने सभी बल्लेबाजों ने रन बनाए, रोहित ने, ईशान ने, नमन ने, तिलक ने और टिम डेविड ने, अंत में रोमारियो शेफर्ड ने। लेकिन Hardik Pandya की जो पारी है बीस गेंदों में चौबीस रन, इसकी वजह से ही मुंबई इंडियंस ये मुकाबला हारी है। और Hardik Pandya ने जिस तरीके से जसप्रीत बुमराह का इस्तेमाल किया है वो कहीं ना कहीं इस मुकाबले में बहुत भारी पड़ा है Hardik Pandya को, क्योंकि Hardik Pandya को पहले ही ओवर में जसप्रीत बुमराह को लाना था, क्योंकि सबसे अच्छा आपके पास कोई गेंदबाज था तो वो जसप्रीत बुमराह ही था। अगर शुरुआत में वो आते और पावर प्ले में एक या दो विकेट चटकाते अपने दो ओवर में, तो मुकाबला जो है वहीं पकड़ में आ जाता मुंबई इंडियंस के। लेकिन Hardik Pandya एक अलग सोच, अलग कप्तानी के साथ चल रहे हैं, जो कि कप्तानी बहुत भारी पड़ रही है। और मुझे लगता है कि Hardik Pandya बहुत ज़्यादा लंबे समय तक कप्तानी में टिकने वाले नहीं हैं। और जो हार्दिक को लेकर जो है जो हूटिंग हो रही है, जो मीम्स बनाए जा रहे हैं, वो तो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे हैं, लेकिन Hardik Pandya की उसमें कहीं ना कहीं गलती भी नजर आ रही है, क्योंकि जिस तरीके से वो कप्तानी कर रहे हैं ये एक्सेप्ट, जो फैंस हैं वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, और यही कारण है जिसकी वजह से Hardik Pandya को जो है जमकर हूटिंग हो रही है। तो दोस्तों इसको लेकर आप क्या, आप क्या सोचते हैं कि क्या वाकई में Hardik Pandya की वजह से ही मुंबई इंडियंस गुजरात टाइटंस वाला भी मुकाबला हारी थी और ये सनराइज हैदराबाद के खिलाफ भी मुकाबला हारी है? हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।